हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही नई और अनोखी तरीके से बनी हुई बेसन की एक ऐसी सब्ज़ी जिसमें ना हमें प्याज डालने की ज़रूरत है, ना टमाटर डालने की ज़रूरत है। जब भी हमारे घर कोई सब्ज़ी ना हो तो हमें लगता है कि हम ऐसी कौन सी चीज़ बनाएं जो सभी को पसंद आए और बहुत ही चटपटी बने और सिर्फ 10 मिनट में बनकर रेडी हो। तो इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बेसन से बनकर रेडी होती है बिना कोई प्याज, बिना कोई टमाटर के। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो besan ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हम एक इस तरीके का प्लास्टिक का डब्बा लेंगे और कोई भी ऐसी एक नोकीली चीज़ लेंगे जिसे हम गरम करेंगे और इस डब्बे में होल कर लेंगे। तो हमने सांडसी जो होती है ना, तो उससे हमने अच्छे तरीके से गैस पर गरम किया और उससे इस डब्बे में होल कर लिया और इसे साइड में रख देंगे। अब एक बोल लेंगे, यहाँ पर 150 ग्राम जो है तो बेसन लेंगे, नमक डालेंगे हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर डालेंगे और एक हैंड विप्स लेंगे, इसमें थोड़ा सा वाटर डालेंगे और मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे एक बात का ज़रूर ध्यान देना है कि हमें एकदम पतला लिक्विड ही जो है तो इसकी कंसिस्टेंसी नहीं रखनी, थोड़ी थिक रखनी है और एक हैंड विप से अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इसमें बिल्कुल भी लम्स ना हो, बस इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अच्छी तरीके से हमें इसे फेंटना है। अब इसे साइड में रख देंगे। अब फिर से एक बोल लेंगे, यहाँ पर एक कप भरकर हम दही लेंगे, लगभग ये डेढ़ सौ से 200 ग्राम दही है। इसे भी हैंड विप्स लेंगे, इसे अच्छे तरीके से फेंट लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना। अब हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर जो है तो एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें आधी कढ़ाई भरकर वाटर डालेंगे। वाटर को अच्छी तरीके से हमें पहले गरम देना, गरम होने देना है, जैसे बॉईल नहीं आता उस तरीके से बॉईल आने देना है। फिर जो डब्बे में हमने होल किया था ना, तो उसमें बेसन का डो डालेंगे और इस तरीके से इसकी बारीक बारीक जो है तो सेव जैसा हम इसमें डाल देंगे। तो हमें पानी को बॉईल आने के बाद में इस तरीके से बेसन को जो है तो डब्बे में डालकर इसकी बारीक सेव बना लेना है, बिना कोई मशीन के, बिना कोई झारे के बनकर रेडी होती। बस एक इस तरीके का डब्बा होना चाहिए। और जब तक कि ये अच्छी तरीके से बॉईल ना आ जाए, इसमें जब तक कि हमें कोई चीज़ से टच नहीं करना। जब इसमें अच्छी तरीके से बॉईल आ जाए ना, फिर एक झारा लेंगे और एक छन्नी लेंगे और जो हमने बेसन की सेव बनाई है तो इस छन्नी में हम निकाल लेंगे ताकि बहुत ही बढ़िया तरीके से निकल जाए। बिना झारे के भी बहुत बारीक की सेव बनकर रेडी होती है। अब एक छन्नी में निकालने के बाद में हम एक प्लेट लेंगे और ये सेव को जो है तो प्लेट में डालकर ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद में ये बहुत ही बारीक बारीक और अलग अलग दिखेंगे। अभी थोड़ी मिक्स दिख रही है, अब इसे ठंडा होने देंगे। अब गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे। पैन में हम फोर टेबल स्पून से थ्री टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरे को अच्छी तरीके से चटकने देंगे हम ताकि ज़ीरे की बढ़िया तरीके से खुशबू आ जाए। अब यहाँ पर प्याज डालना ऑप्शनल है, अगर आपके पास में हो तो डाल भी सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हैं। हमने एक प्याज को कद्दूकस करके लिया है और इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको ना डालना हो तो आप स्किप भी कर सकते हो।
प्याज को थोड़ा सा हम सौते करेंगे ताकि ये थोड़ी हल्की गोल्डन हो जाए। इसके बाद में वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। इसे भी अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे ताकि इसका जितना भी कच्चापन है वो सारा निकल जाए, क्योंकि लहसुन अदरक को हमने पकाए ना तो सब्ज़ी में जो है तो बहुत ज़्यादा कच्चापन लगता है। तब ये जो है तो लहसुन अदरक अच्छी तरीके से पक चुका है। इसका मॉइस्चर हमें ख़त्म नहीं देना, ख़त्म नहीं होने देना। गैस को स्लो फ्लेम पर करेंगे। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून जो है तो धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे हाफ़ टी स्पून या अपने स्वाद के अनुसार। और इसमें डालेंगे हम वन बोल भर के मेथी, जो साब मतलब कि ताज़ी फ्रेश मेथी होती है ना, उसके पत्तों को हमने अच्छी तरीके से कट कर लिया, वो डाल देंगे। छोटा बोल है तो वो डालेंगे। अगर आपके पास में मेथी ना हो तो आप टू टेबल स्पून कसूरी मेथी भी आप इस टाइम पे यूज़ कर सकते हो। और इसमें बिल्कुल भी हमने वाटर यूज़ नहीं किया, ये अपने ही मॉइस्चर में जो है तो पकती है। अगर आपके पास जो है तो लहसुन अदरक का मॉइस्चर ख़त्म हो जाए तो इसमें टू टेबल स्पून वाटर डालना है और फिर अच्छी तरीके से इसे भून लेना है। तो ये मसाला अच्छी तरीके से भून चुका था। अब दही को जो हमने फेंट कर रखा था ना, उसमें हमने और एक कप पानी मिलाया और दही को फेंटे हुए को थोड़ा पतला कर लिया हमने, और दही फेंटा हुआ अब इसमें डाल देंगे। लगभग एक कप दही और एक कप पानी है, वो अच्छे तरीके से मिक्स करके हमने डाल दिया है। दही को फेंटना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें अच्छी तरीके का एक उबाल आने देंगे। तो देखिए गाइस, हमारी जो सेव है कितनी अच्छी खिली खिली हो चुकी है। जब ये ड्राई हो जाती है ना तो ये पूरी सेव अलग अलग हो जाती है। तो यहाँ पर हम सेव डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से पकने देंगे। तो हमने दही में पानी इसलिए मिलाया है कि ये जो सब्ज़ी है बेसन की, जब ये थोड़ी सी ठंडी होती है ना तो बहुत ज़्यादा थिक हो जाती है। तो थोड़ा हमें लिक्विडी यानी इसमें थोड़ी सी ग्रेवी रखना है ताकि ठंडी होने के बाद में ये काफ़ी थिक हो जाती है। तो अब इसे 10 मिनट हमें पकाना है स्लो फ्लेम पर, ताकि जो ऑयल है ये भी रिलीज़ हो जाए और ये जो सब्ज़ी है बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाए। तो देखिएगा इस जो है तो हमारी बेसन की बहुत ही अनोखी सब्ज़ी रेडी है। एक डिश लेंगे, इसमें हम सर्व करेंगे। यकीन मानिएगा इस एक बार इस सब्ज़ी को आपने बना लिया ना तो हफ्ते में दो बार आप इसे बनाना पसंद करोगे। बहुत ही आसानी से बनती है, झटपट बनकर रेडी होती है। इसे रोटी से खाए, पराठे से खाए, किसी के भी साथ में एंजॉय कर सकते हो। तो आई होप गाइज़ आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ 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 ये हमारी मेहनत के लिए एक लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। Thank you for watching video. अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।